नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष जरा हटके देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. सिंह राशि में शुक्र का प्रवेश 31 जुलाई 2024 को दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर होगा। कर्क से सिंह में प्रवेश करेंगे शुक्राचार्य जी, शुक्रदेव जी, और यहां रहेंगे 25 अगस्त तक, मतलब 24 की रात एक बजकर चौबीस मिनट तक। तो 31 जुलाई से 25 अगस्त तक शुक्र का सिंह राशि में रहना क्या गुल खिलाने वाला है, इस पर गहराई से चर्चा अनिवार्य है। गहराई से चर्चा अनिवार्य है। मूल रूप से देखने की जो आवश्यकता है, समझने की जो आवश्यकता है, जानने की जो आवश्यकता है, वो ये है कि शुक्र अपनी राशि से किस भाव में रहेंगे। तो शुक्र की दो राशियां हैं, वृषभ और तुला। वृषभ से सिंह पड़ता है चतुर्थ और तुला से सिंह पड़ता है एकादश। चतुर्थ जहां अपने से केंद्र में आ रहा है शुक्र, वहीं एकादश थोड़ा सा परेशान करने वाला है। तो ये ट्रांजैक्शन मेष से लेकर मीन तक क्या गुल खिलाएगा, आइए इस पर अब चर्चा कर लेते हैं। जानकारी आपको दो दे देते हैं कि आप 26 सितंबर से 2 अक्टूबर अपने पितरों की शांति के लिए हमारे संस्था के द्वारा इस बार छठे सत्र में जो हम प्रवेश करने जा, पिछले 5 साल बीत गया, लगातार हम लोग गया में जाते हैं, पूरी टीम लेकर जाते हैं, पूरा रिजॉर्ट बुक करते हैं और आपके पितरों के लिए तपस्या किया जाता है आपसे शुल्क लेकर के। इस बार छठा सत्र है, भागवत होता है। 25 को आपको पहुंचना होगा लेट नाइट तक। 26 की प्रातः वेला से पिंडदान की प्रक्रिया आरंभ हो जाएगी। तो देर मत करिए, बुकिंग करा लीजिए। ऐसा अवसर बहुत कम मिलता है और बहुत सीमित संख्या में है। हमारे ख्याल से अब ज़्यादा नहीं बचा है। बात कर लीजिए nine three five four six one nine two five zero पर। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के शुक्र परिवर्तन का राशिफल। मेष राशि, शुक्र द्वितीयेश होकर के पंचम में आएंगे, जो लाभ होगा अकस्मात धन प्राप्ति योग, संतान सुख, पुत्री सुख, धन वैभव की प्राप्ति। बेस्ट पार्ट, प्रेम विवाह में कन्वर्ट हो जाएगा, प्रेम विवाह में कन्वर्ट हो जाएगा, बेस्ट ये है। सोचिए आप कितनी बड़ी बात है। मिथुन राशि, वृषभ राशि, अपनी ही राशि स्वामी चौथे में आ जाएंगे। शुक्र का चौथे में आना क्या क्या मिल रहा है, बहुत बड़ा फायदा है। अचल संपत्ति, माता का सुख, प्रसिद्धि, कोई डिग्री मिल सकती है, अवार्डेड हो सकते हैं, अवार्ड मिल सकता है, नई नौकरी की संभावना, पिता के साथ नजदीकियां और बेस्ट बॉस आपसे खुश हो जाएंगे। मिथुन राशि, द्वादश और पंचम के स्वामी होकर थर्ड हाउस में आएंगे। भाई बहनों के बीच विवाद, छोटी छोटी बातों पर अचानक से क्रुद्ध होकर के कुछ बिगड़ जाना, मानसिक अशांति, झगड़ा, मित्रों में विवाद, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के लिए विवाद, ये सब संभावनाएं बनती हैं। कर्क राशि, द्वितीय भाव में आएंगे, चतुर्थेश और एकादशेश होकर के। कुटुंब में नन्हे मेहमान का आगमन, बैंक बैलेंस की अभिवृद्धि, इंक्रीमेंट होना, धन का लाभ, बड़े विवादों से मुक्ति की संभावना, लंबी यात्रा, महिला मित्र से बड़ा फायदा। आप महिला हैं, आपकी कोई महिला मित्र है उससे फायदा, आप पुरुष हैं, आपकी कोई महिला मित्र है उससे फायदा। सिंह राशि, दसम में प्रवेश करेंगे शुक्र, आपकी राशि में प्रवेश करेंगे दशमेश होकर के, टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर और थर्ड हाउस के लॉर्ड होकर। भाई बहनों के बीच विवाद, मित्रों के साथ विवाद, बॉस के साथ विवाद, महिला बॉस के साथ नोक झोंक, ताम झाम बढ़ जाएगा। थोड़ा रिलैक्स मोड में आप आ जाएंगे, आराम तलब हो जाएंगे, आलस से आएगा, ऑफिस जाने का मन नहीं करेगा, जिसकी वजह से ऑफिस से कारण बताओ नोटिस जारी होगा। विवाद, संपत्ति आदि का भी संभव हो सकता है। कन्या राशि, द्वितीयेश हैं, बारहवें में आए और भाग्येश हैं, बारहवें में आए। लंबी यात्रा का लाभ, मित्रों के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम, अनावश्यक अपव्यय, खर्च बढ़ेगा, लग्जरी चीजों पे खर्च बढ़ेगा, कपड़ा ज्यादा खरीद लेंगे, गए हैं एक सेट शर्ट लेने, अचानक से चार शर्ट ले लिए, अनावश्यक खर्च ये सब बढ़ जाएगा। विदेश यात्रा की संभावना, विदेश जाकर कुछ सीखने पढ़ने की संभावना। तुला राशि, आपकी ही राशि स्वामी है, एकादश में बैठे हैं, भाग्येश होकर के भी बैठे हैं, अष्टमेश होकर के, आठवें के स्वामी, तुला के स्वामी और वृषभ के स्वामी, वृषभ राशि तुला से अष्टम वाली राशि है। रोगों पर धन खर्च बढ़ेगा, हर कदम पर लाभ देखेंगे, रिश्ते कुछ आपसे दूर हो जाएंगे, संतान, प्रेमी, प्रेमिका, पत्नी, बहन, स्त्री संज्ञक दूर हो जाएंगे। वृश्चिक राशि, सप्तमेश हैं आपके और दसम में आ गए, ससुराल से विशेष लाभ, साले आदि से विशेष लाभ, धन की स्थिति बहुत अच्छी, मानसिक मजबूती, लाभ के मार्ग प्रशस्त होंगे। धनु राशि, एकादशेश हैं और छठे के स्वामी हैं, भाग्य स्थान पर आए हैं। गुप्त दुश्मनों का आप पर घात लगाकर हमला, आपको परेशान और प्रताड़ित करने के लिए कुछ न कुछ गुप्त दुश्मन करेंगे, आपको नुकसान देंगे, कुछ पहचान पहुंचाने का प्रयास करेंगे। सावधान रहना है, सतर्क रहना, आपका नुकसान संभव है। मकर राशि, योग कारक होकर के पंचम और दसम के स्वामी होकर अष्टम में आएंगे। अंतरंग संबंधों की अभिवृद्धि, प्रेम प्रसंगों का बाढ़ आ जाना, कोई बहुत नाजुक कमसिन कन्या का जीवन में प्रवेश, प्रेमिका का जीवन में प्रवेश, विवाह की चर्चा, सेक्सुअल डिजायर्स का फुलफिल होना। हाँ, थोड़ा सा सावधान रहिएगा, गुप्त रोग बढ़ सकते हैं, क्योंकि आठवें का शुक्र गुप्त रोग जैसे यूरिन डिसीज आदि दे देता है। और वो महिलाएं सावधान रहें जो प्रेग्नेंट है। कुंभ राशि, चतुर्थ के स्वामी है और भाग्य स्थान के स्वामी है, केंद्र और त्रिकोण के स्वामी हैं, सप्तम में आए हैं। अनोखा फायदा, बड़ा फायदा, बहुप्रतीक्षित फायदा, अचल संपत्ति, विवादों से मुक्ति, कोर्ट कचहरी में जीत, धन का लाभ अवश्य हंड्रेड परसेंट। अंतिम राशि मीन, तृतीयेश हैं और अष्टमेश हैं और आए छठे में। विपरीत राजयोग एक तरह का है, लेकिन मेरे शोध के अनुसार ये आपको किसी न किसी रीज़न से डिप्रेशन में जा सकता है, ले जा सकता है, परेशान कर सकता है, अनावश्यक खर्च बढ़ा सकता है। छठे भाव में शुक्र कभी भी शुभ फल नहीं देता है। स्किन डिसीज, ब्रीथिंग प्रॉब्लम आदि, अज्ञात आशंका, अज्ञात भय, पैसे का फंसना आदि हो सकता है। उपाय क्या करना है? खटाई का पूरे समय तक त्याग दीजिएगा। माँ संतोषी का उपासना करिएगा। व्रत करना चाहें तो चार व्रत कर लीजिए माता संतोषी के, और किसी विधवा महिला को कुछ उपहार दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। आज के इस अंक में इतना ही। मुलाकात कर सकते हैं 10, 11, 12 अगस्त को गुवाहाटी, 3, 4, 5 अगस्त को जयपुर और 21, 22, 23 अगस्त बनारस। अपॉइंटमेंट चल रहा है, बुकिंग करा लीजिए। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रहदीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रहदीप। दीप एक, खुशियां अनेक।